नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सरकारी नौकरी के लिए जेएसएससी का बड़ा फैसला। राज्य सरकार ने प्रदेश में नियुक्तियों के लिए स्थानीय लोगों को अधिक महत्व देने की घोषणा और इसके अनुरूप कार्यवाही शुरू कर दी है, लेकिन विभागीय अड़चनों के कारण इसमें दिक्कत आ रही है। बता दें, सबसे बड़ी परेशानी हाल में कैबिनेट के स्तर से किए गए संशोधन के अनुरूप नियमावली में संशोधन नहीं होना है। राज्य में डेढ़ सौ से अधिक नियोजन नियमावली के आधार पर विभागों में रिक्तियों के विरुद्ध नियोजन प्रक्रिया शुरू होती है, लेकिन अभी तक दर्जनों नियमावली में सुधार नहीं किया गया है और इस कारण से नियुक्ति की प्रक्रिया भी बाधित है। झारखंड सरकार ने घोषित किया है 2021 को नियोजन वर्ष। राज्य सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष को नियुक्तियों का वर्ष घोषित किया है और अब इसके आगे की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। सभी विभागों को नियुक्ति नियमावली संशोधित करने के निर्देश दिए गए हैं। रिक्तियों को लेखा जोखा तैयार हो रहा है और जमीनी स्तर पर आवश्यक माप तैयारियों को मुकाम तक पहुंचाया जा रहा है। बता दें, इसके बावजूद कुछ विभागों की नियमावली अभी तक तय नहीं हुई है। इसके पीछे वे लोग मुख्य कारण हैं जो तंत्र का हिस्सा होकर भी कहीं न कहीं पूरी ऊर्जा के साथ काम नहीं करते हैं। यही कारण है कि कई विभागों के नियमावली में अपेक्षित सुधार नहीं हुआ है। सहायक पुलिस बाईसवें दिन भी किसी ने नहीं लिया कोई सूद। लगातार बारिश के बीच रांची के मोराबादी मैदान में सहायक पुलिसकर्मी अब भी डटे हैं। अपनी मांगों को लेकर पिछले 22 दिनों से आंदोलनरत हैं। बता दें, भारी बारिश के बीच तंबू लगाकर आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मियों की स्थिति दिनों दिन काफ़ी खराब होती जा रही है। इसके बावजूद अब तक किसी ने कोई सुध नहीं लिया है। सोमवार को सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों के समर्थन में बाईसवें दिन भी आंदोलन जारी रखे हुए हैं। बता दें, इस दौरान कई महिला पुलिसकर्मी की तबीयत भी खराब हो गई है। सहायक पुलिसकर्मियों का कहना है कि इतनी विकट परिस्थिति में आंदोलन के बाद भी सरकार का कोई उनसे मिलने नहीं आया। कोलकाता की तर्ज पर टाटा नगर में मेट्रो रेल सेवा। रेलवे की आधारभूत ढांचा को सुदृढ़ करने व माल लदान क्षमता बढ़ाने के लिए भारी बारिश में दक्षिण पूर्वी रेलवे की महाप्रबंधक अर्चना जोशी सोमवार को चक्रधरपुर रेल मंडल के टाटा नगर, हल्दीपोखर, नोआमुंडी, डागुआपोसी, चक्रधरपुर समेत दर्जन भर रेलवे स्टेशन पर किए जा रहे विकास कार्यों का गहन निरीक्षण किया। साथ ही विकास कार्यों की वर्तमान प्रगति एवं प्रस्तावित योजनाओं से अवगत हुई। इस दौरान सुश्री जोशी ने निर्देशित किया कि प्रत्येक कार्य को भविष्य की आवश्यकताओं के अनुरूप नियोजित किया जाए, साथ ही दिए गए टाइम फ्रेम के अनुरूप ही इनको क्रियान्वयन किए जाएं।
दो नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म मामले में गुमला पहुँचे दीपक प्रकाश। गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर के गुरदरी थाना क्षेत्र में दो आदिवासी लड़कियों के साथ हुई सामूहिक दुष्कर्म की घटना के बाद भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश गुमला पहुँचे। बता दें, भाजपा नेताओं ने पीड़ित परिवार से मुलाकात करते हुए घटना की जानकारी ली। सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि मैं बुक्के नहीं लेता हूँ, मैं यहाँ पीड़िता व पीड़ित परिवार से मिलने आया हूँ। यह घटना समाज में पीड़ादायक देने वाली घटना है। भाजपा इसकी घोर निंदा करती है। उन्होंने जेजेएम और कांग्रेस की सरकार के संबंध में कहा कि 30 महीने की सरकार में इकतीस सौ महिलाओं के साथ दुष्कर्म हो चुकी है। इसकी जितनी भी निंदा की जाए वह कम है। गुमला में सामूहिक दुष्कर्म मामले में दो गिरफ्तार, एक ने किया सुसाइड। झारखंड के गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर प्रखंड के गुरदरी थाना क्षेत्र की दो नाबालिग आदिवासी लड़कियों से सामूहिक दुष्कर्म के मामले में पुलिस ने दो आरोपी को गिरफ्तार किया है। वहीं एक आरोपी अजीत उरांव ने घटना के बाद रविवार को सुसाइड कर लिया था, जबकि अभी भी सात आरोपी फरार हैं। बता दें कि दोनों नाबालिग बहनों से दस युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया था। निजी विश्वविद्यालयों के छात्रों के लिए बड़ी खबर। राज्य में तेजी से बन रहे निजी विश्वविद्यालयों के गठन में मानकों को बनाए रखने के लिए विधेयक बनाने की जरूरत है। सोमवार को राज्य विधानसभा की प्रत्यायुक्त विधान समिति की बैठक में कमेटी में इस पर जोर दिया। बैठक के दौरान शिक्षा से जुड़े मसलों की समीक्षा की गई। बैठक की अध्यक्षता विधायक विनोद कुमार सिंह ने की। इसमें समिति के सदस्य बंधु तिर्की और सुखराम उरांव उपस्थित थे। जानकारी मांगी गई कि राज्य में नए विश्वविद्यालयों का गठन किन नियमों के तहत किया जा रहा है, जिन निजी विश्वविद्यालयों को मंजूरी दी गई है उनके पास कितना जमीन और भवन है, इसके लिए नीति और नियमावली है। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे हमले के विरोध में देश भर में प्रदर्शन करेगी विहिप। बांग्लादेश में हिंदुओं पर लगातार हो रहे हमले और हिंदू धर्म स्थलों तथा पूजा पंडालों को जलाए जाने का विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल ने कड़ा विरोध किया है। विहिप ने इन हिंसक घटनाओं के विरोध में बुधवार 20 अक्टूबर को पूरे देश में विरोध प्रदर्शन करने का निर्णय लिया है। इस मौके पर विहिप के कार्यकर्ता सभी जिला व प्रखंड मुख्यालयों पर इस्लामी आतंकवाद का पुतला दहन करेंगे। साथ ही इस तरह की हिंसक घटनाओं पर रोक लगाने के लिए बांग्लादेश सरकार पर दबाव बनाने के लिए राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपेंगे। बता दें, विहिप ने हिंदू समाज के अधिक से अधिक लोगों से इस प्रदर्शन में शामिल होने की अपील की है।
बीस से पवित्र कार्तिक मास की होगी शुरुआत। कार्तिक के महीने को साल का सबसे पवित्र महीना कहा जाता है। बता दें, हिंदू पंचांग का आठवां महीना कार्तिक का होता है। कार्तिक मास के बीच करवा चौथ, गौत्सव, द्वादशी, धनतेरस, दीपावली, गोवर्धन पूजा, भैया दूज व अन्य त्यौहार सहित कार्तिक पूर्णिमा मनाई जाती है। बता दें 20 अक्टूबर संध्या सात बजकर सैंतीस मिनट पर शरद पूर्णिमा समाप्त हो जाएगी। इसके साथ ही कार्तिक माह की शुरुआत हो जाएगी और यह 19 नवंबर तक रहेगा। झारखंड में कोरोना के 14 नए केस मिले हैं, जो रांची से ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम से एक, बोकारो से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 125 है। भारत में बारह हज़ार तीन सौ छत्तीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ निन्यानवे है। झारखंड में छठ पूजा बाद Panchayat chunav की घोषणा। झारखंड में त्रिस्तरीय Panchayat chunav की घोषणा कभी भी हो सकती है। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने इस बात के संकेत दिए हैं। सोमवार को आलमगीर आलम ने इस संदर्भ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। जल्द Panchayat chunav कराने को लेकर मुख्यमंत्री का रवैया भी सकारात्मक है। आलमगीर आलम ने बताया कि सरकार Panchayat chunav को लेकर गंभीर है। चुनाव की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। जल्द ही चुनाव की घोषणा की जाएगी। हालाँकि चुनाव की तारीखों की घोषणा कब होगी, इस पर उन्होंने स्पष्ट कुछ नहीं कहा है। बताया जा रहा है कि छठ महापर्व के तत्काल बाद Panchayat chunav की घोषणा की जा सकती है। झारखंड विद्युत नियामक आयोग का ऑडिट करने से इनकार। झारखंड राज्य विद्युत नियामक आयोग में वित्तीय गड़बड़ी की शिकायतों की जांच करने से महालेखाकार ने हाथ खड़े कर दिए हैं। बता दें, शिकायत 50 करोड़ से अधिक की हेराफेरी से जुड़ा है, जिसे पूर्व में अंजाम दिया गया। फिलहाल राज्य विद्युत नियामक आयोग पूरी तरह डिफक्ट है। पिछले आठ महीने से यहां चेयरमैन, तकनीकी और वित्त सदस्य सहित कई पद रिक्त हैं। बता दें, महालेखाकार कार्यालय ने ऊर्जा विभाग को पत्राचार कर यह जानकारी दी है कि वर्तमान परिस्थितियों में आय व्यय का लेखा जोखा नहीं किया जा सकता। झारखंड के बीएड कॉलेजों पर शिकंजा। शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स करने की इच्छा रखने वाले विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। अब उन्हें शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में नामांकन में ठगे जाने की समस्या नहीं रहेगी। बता दें, शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में उपलब्ध संरचनाओं, शिक्षकों एवं उसकी उपलब्धियों की जानकारी उन्हें मिल सकेगी। शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों द्वारा हर साल भरी जाने वाली परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट में यह ब्यौरा उपलब्ध रहेगा। शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों एवं संस्थानों के नियम का अधिकार रखने वाली राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने इसे अनिवार्य कर दिया है।
गढ़वा से 14 वर्षीय नाबालिग का अपहरण कर बिहार में सामूहिक दुष्कर्म। गढ़वा जिले के कांडी थाना क्षेत्र के एक गांव की 14 वर्षीय लड़की का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। बता दें, अपहरणकर्ताओं ने नाबालिग लड़की को उसके गांव के निकट से ही अपहरण कर लिया और बिहार ले जाने के दौरान गाड़ी में ही दुष्कर्म किया। साथ ही बेरहमी से लड़की की पिटाई भी की है। अपहरणकर्ताओं के चंगुल से भागने के बाद औरंगाबाद बिहार के जिला बाल कल्याण समिति के माध्यम से गढ़वा पहुंची पीड़िता का सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है। लगातार बारिश से कोयला उत्पादन प्रभावित। झारखंड और बंगाल के कई हिस्सों में बीते दो दिनों से हो रही बारिश के कारण राज्य में कोयले और बिजली का उत्पादन एक बार फिर प्रभावित हुआ है। इसके कारण एक बार फिर बिजली संकट गहराने के आसार बढ़ गए हैं। बता दें, सबसे ज़्यादा असर कोयला उत्पादन पर पड़ा है। कोयला कंपनियों की ओर से आधिकारिक बयान के अनुसार झारखंड और बंगाल में स्थित कोयला खदानों पर बारिश का व्यापक असर पड़ा है। कोयला उत्पादन में 50 प्रतिशत तक की कमी आई है। वहीं डिस्पैच भी 30 से 40 प्रतिशत तक प्रभावित हुआ है। बालू उठाव जल्द होगा शुरू। राज्य में बालू का उठाव जल्द शुरू कराने की तैयारी की गई है। मानसून के कारण 15 अक्टूबर तक बालू के उठाव पर रोक को हटाया जाएगा, लेकिन इसके लिए नियम में कई बदलाव किए गए हैं। बता दें, झारखंड राज्य खनिज विकास निगम के महाप्रबंधक उत्तर विश्वास के मुताबिक मुख्य रूप से बालू खनन क्षेत्र को तीन श्रेणी में बांटा गया है, दस हेक्टेयर से कम, दस से पचास हेक्टेयर और पचास हेक्टेयर से अधिक। बता दें, झारखंड में बालू घाट का टेंडर भरने के लिए कंपनी को पहले सूचीबद्ध होना पड़ेगा। सूचीबद्ध होने के लिए 27 अक्टूबर तक आवेदन मांगे गए हैं। सूचीबद्ध एजेंसी ही बालू उठाव के लिए टेंडर भर सकेंगी। शिक्षकों की शत प्रतिशत बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज करें। रांची के सभी कोटि के उत्क्रमिक उच्च विद्यालय, उच्च विद्यालय, प्लस टू उच्च विद्यालय, प्रोजेक्ट उच्च विद्यालय, अल्पसंख्यक उच्च विद्यालय के प्रधानाध्यापकों की समीक्षा बैठक सोमवार को हुई। जिला स्कूल में हुई इस बैठक की अध्यक्षता क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल रांची सह जिला शिक्षा पदाधिकारी रांची अरविंद विजय बिंगुल ने की। इसमें 10 एजेंडा पर चर्चा की गई। इसमें ऑनलाइन क्विज में बच्चों की अधिकाधिक भागीदारी सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया और शिक्षकों को बायोमेट्रिक से उपस्थिति दर्ज कराने का निर्देश दिया गया। जेजेएमपी सब जोनल कमांडर सहित तीन उग्रवादी धराए। लातेहार पुलिस ने हरतुआ जंगल के पास सोमवार को छापेमारी कर जेजेएमपी के सब जोनल कमांडर विनय कुमार सिंह उर्फ विनय सिंह चेरो सहित तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार उग्रवादी में विनय के अलावा जेजेएमपी के एरिया कमांडर विश्वनाथ उरांव उर्फ प्रदीप उरांव, और दस्ता के सदस्य सुजीत उरांव शामिल हैं। बता दें, पुलिस ने गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से 315 बोर की 200 गोलियां, नक्सली पर्चा के बुकलेट, नक्सली रसीद बुक, आठ मोबाइल, एक स्कूटी, एक चार्जर और चार डायरी जब्त किया है। सिर मगरमच्छ और धड़ मछली का अजीबोगरीब जीव। झारखंड के धनबाद एक मछली चर्चा का विषय बन गई है। इसे देखने के लिए लोग दूर दूर से पहुंच रहे हैं। बता दें, इस अजीबोगरीब मछली का शरीर सामान्य मछली से अलग है। इसका मुंह मगरमच्छ जैसा है, जबकि शरीर सामान्य मछली की तरह। इसके शरीर में धारियां भी मगरमच्छ की तरह ही है। यह मछली जिले में चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें, धनबाद जिले के गोविंदपुर प्रखंड के अमरपुर पंचायत के अमला टांड गांव में हर दिन की तरह एक मछुआरा मछली मार रहा था। इसी दौरान वह मछली उसके जाल में फंस गई। मनरेगा में नीचे से ऊपर तक खेल। झारखंड में मनरेगा योजनाओं का बड़ा बुरा हाल है। बता दें, फर्जीवाड़ा, घोटाला व वित्तीय अनियमितता की जांच करने वाली एजेंसी जब खुद ही जांच के दायरे में आ जाए तो सवाल तो उठेगी ही। सवाल मनरेगा की सोशल ऑडिट टीम पर उठा है। बता दें, आरोप पलामू और गढ़वा से जुड़े मामले में लगा है। फिलहाल दो करोड़ की वित्तीय अनियमितता का मामला बताया जा रहा है। ग्रामीण विकास सचिव ने पूरे मामले की जांच का आदेश दिया है। जांच की कमान ग्रामीण विकास विभाग के अपर सचिव स्तर के पदाधिकारी को दी गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना pm aawas Yojana नगर विकास एवं आवास विभाग ने संविदा पर कार्यरत कुछ कर्मियों के मानदेय में कटौती की है। इन कर्मियों पर लक्ष्य के अनुरूप काम पूरा नहीं करने का आरोप है। बता दें, केंद्र सरकार के दबाव और राज्य में लक्ष्य पूरा करने को लेकर की जा रही कार्रवाई के मद्देनजर इसके संकेत पिछली समीक्षा बैठक में निदेशक ने दे दिए थे। निदेशक के आदेश के बाद ही कर्मियों के वेतन में कटौती की गई है। बताया जा रहा है कि लिक्टर लेवल से छत तक के निर्माण में निर्धारित समय से अधिक समय लगने पर यह कार्रवाई की गई है। आठ नवंबर से छठ महापर्व। दीपावली के छः दिन बाद छठ महापर्व मनाया जाता है। बता दें, ये व्रत नहाए खाए के साथ शुरू होता है। इसमें व्रतधारी छत्तीस घंटे का निर्जला व्रत रखते हैं। इस पर्व में सूर्य देव व छठी मैया की उपासना की जाती है। बता दें, इस पर्व को काफ़ी कठिन माना जाता है। सच्चे मन से इस व्रत को करने से हर मनोकामना पूरी होती है। बता दें, आठ नवंबर को नहाए खाए, नौ नवंबर को खरना, दस नवंबर को पहला अर्ध शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से, वहीं ग्यारह नवंबर को दूसरा अर्ध सुबह में छः बजकर चौबीस मिनट पर है।
झारखंड में बुलेट ट्रेन झारखंड वासियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, अहमदाबाद मुंबई के बाद अब वाराणसी हावड़ा के बीच भी बुलेट ट्रेन चलाने की योजना है। तेज रफ्तार यह ट्रेन झारखंड से होकर भी गुजरेगी। जानकारी के मुताबिक वाराणसी हावड़ा बुलेट ट्रेन गिरिडीह से होकर भी गुजरेगी। इसके लिए हाल में ही सर्वे का काम पूरा किया गया है। बुलेट ट्रेन के चलने से झारखंड से हावड़ा की यात्रा करने वाले हजारों यात्रियों को इसका लाभ मिलने की संभावना है। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।